एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पे नए हैं तो किसी भी अपडेट के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और अपनी लाइफ में एक पेंड जरूर लगाएं इस वीडियो में हम बात करेंगे एक seven days plan के बारे में और उस book के बारे में जिससे आपको preparation करनी है general knowledge की और social science की उससे पहले एक बार हम लोग analysis कर लेते हैं जो आपका पिछला exam हुआ था जो cancel हो गया उसके बारे में तो चले फिर पहले हम analysis करते हैं general knowledge और social science की तो जैसा कि आपक science को अलग कर दिया गया है ठीक है जो प्रश्ण पूछे गये थे उसमें से मैंने कुछ चुनींदा प्रश्णों के आप लिया हुआ है जैसे कि president of India comes under which article यानि कि प्रेशिदेंट से related जीतने भी articles हैं उसको आपके एक बार देख लेना है मानस national park के बारे में पूछा गया था बैनर घाटर नेशनल पार्क के बारे में पूछा गया था और SCST article के बारे में एक question जो था आपका वो article 21 से था फिकी का full form पूछा गया था और ICAR जिसका आप लोग exam दे रहे हो इसके establishment के बारे में भी पूछा गया था यह जो एक प्रश्ण है यह science का है और एक question जो था पू पूछा गया था Capital of Bhutan पूछा गया था कलबेलिया डांस की से स्टिफ्टे बिलॉंग करता इसके बारे में पूछा गया था कैक के बारे में पूछा गया था और articles related एक यह दो प्रश्ण आपको हरे एक shift में देखने को मिले थे और इस बार भी मिलेंगे आर्टिकल 55, आर्टिकल 280 और आर्टिकल 32 के बारे में पूछा गया था अब हम दो देखते हैं science की वो प्रश्ण जो पूछे गये थे पिछले बार की exam में जो cancel हो गया था इसमें आपका पूछा गया था MRI का full form और greater disease के बारे में पूछा गया था इसके बाद pH value of blood, other name of methane, chemical name of vitamin D, full form of palm, एक प्रश्ण आपका photochemical smoke से था, दूसरा आपका vital force theory से था, एक प्रश्ण जो थाव आपका woman capsule से था, इसके बाद laughing gas से था, amphibian से था, LPG के बारे में पूछा गया था, और आपका solder के बारे में, इसके बाद greater disease caused by, यानि की घेंगा रो इसके बाद से होता है, और chemical formula of furia, chemical formula of gypsum या chemical formula of plaster और Paris, ये भी common है, जो हमेशा प्रश्ण पूछा जाता है, pH value of human blood, ये दो बार पूछा गया था, और Parkinson disease, Parkinson disease के बारे में पूछा गया था, इथाइल alcohol contains, इथाइल alcohols क्या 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 क्या, contain करता है, और marks case के बारे में, ये कुछ चुनिंदा प्रश्ण में लिया हुआ था, अब general knowledge की बात करें, तो इससे 25% रहने वाले हैं, और social science से भी 25% रहने वाले हैं, ठीक है, ये जो सारे प्रश्ण है ये आपको lucent में 98% मिल जाएंगे, तो 50 marks का जो आपका preparation है, वो आपका lucent से अरहाम से easily हो सकता है, ठीक है, तो मैं lucent के बारे में ही बात करने वाला था, कि lucent को आप लोग regular कम से कम एक से दो घंटे उसको पढ़ा करो, उसको दो से चार बार पढ़ने के बाद ही, आपको सारे चीज़े clear होंगी, औ एक बार पढ़ लेने से कुछ नहीं होने वाला है, आपके पास अभी भी 7 days पढ़े हुए हैं, अगर रोज आप science के person को, या social science के person को, कम से कम एक घंटे या दो घंटे उसको पढ़ते हो, तो आपका science, social science और general knowledge, हाँ general knowledge का जो current affairs का जो parts है, वो आपको लग से पढ़ना पढ जो है, वो आप इसे cover कर सकते हो, यानि कि 60 marks आप यहाँ से gain कर सकते हो, कि वो लुसेंट को पढ़के, अगर पिछले exam के good attempt की बात करें, तो general knowledge में जो good attempt था, वो था 17 से 18, mathematics की बात करें, तो 20 से 22, science की बात करें, तो 19 से 21, और social science की बात करें, तो 15 से 17, यानि कि overall अगर देख 21 to 78 आपका good attempt रहा था, और यहीं good attempt इस बार भी रहने वाला है, कुछ ज्यादा change आपको देखने को नहीं मिलेगा, हाँ यहीं है कि जो आपका current affairs का जो section है, यह आपको फिर से prepare करना पड़ेगा, और 2022 और अभी 2030 में जून, यह पुरे डेर साल का current affairs आपको पढ़के जाना हो अब हम बात करते हैं कि साथ दिनों तक आपको करना क्या है, तो सबसे पहले सुबह उठते ही, पहले एक से दो घंटे आपको क्यो लुशेंट पढ़ना है, आप जिस section को पढ़ो, ठीक है, एक घंटे आप देख सकते हो, एक घंटे आप देख सकते हो science को, और एक घंटे दे सारे पढ़ने एक घंटे में या दो घंटे में, अगर चार घंटे भी लग जाया तो कोई दिक्कत नहीं है, और वैसे ही, जीके और social science को भी एक से दो घंटे आपको repeated पढ़ना है, कम से कम पाच या छे दिन, जब तक आपका exam नहीं हो जाता है, और mathematics की बारे में बात करें, तो साम को 6 बजे से रात को आप जितने बज़ तक practice कर सकते हो, आप उसका practice करो, अगर mock test दे रहे हो, physically कोई book लिए हो, उसका mock test दे रहे हो, तो वो कुछिस करो कि आप 11 से, दिन में 11 से, दो बज़ तक या 3 बज़ तक, आप जितना mock test दे सकते हो, अपना mock test दो, इतने में आपका paper easily clear हो जाएगा, मेरी guarantee है, चैनल पर नए हैं, तो चलो को जुरू subscribe कर देना, धन्यवाद